कांग्रेस अध्यक्ष sonia gandhi ने एक लेख लिखा है जिसमें एक बार फिर sonia gandhi ने कहा है कि मोदी सरकार देश की संवैधानिक संस्थाओं को खत्म कर रही है, सिलसिलेवार तरीके से खोखला कर रही है। जवाब BJP के अध्यक्ष j p nadda की तरफ से आया। j p nadda ने कहा कि कभी भी गांधी नेहरू परिवार ने प्रधानमंत्री के ऑफिस और प्रधानमंत्री के को सम्मान नहीं दिया है और हमेशा वो लोग जो विपक्ष के प्रधानमंत्री रहते हैं उनको सम्मान नहीं देते। हमारे साथ jaiveer shergill है। जवाब जो गांध-, sonia gandhi ने लेख लिखा, नड्डा ने जवाब ये दिया है, जो BJP के अध्यक्ष भी हैं वो कह रहे हैं कि गांधी नेहरू परिवार की फितरत रही है कि वो किसी और प्रधानमंत्री को सम्मान नहीं देते।
देखिए, श्रीमती sonia gandhi का लेख सत्य से भरा हुआ है और सत्य हमेशा कड़वा होता है और श्रीमती sonia gandhi का जो लिखा लेख है उसका सत्य नड्डा जी को पच नहीं रहा है। दूसरी बात, आपने कहा कि जब इंसान के पास दलील नहीं होती वो दूसरे व्यक्ति पे कीचड़ उछालने का काम करता है। अब नड्डा जी को समझना चाहिए कि गांधी परिवार पे आरोप लगाना, अब ये नड्डा जी को घिसे पिटे रिकॉर्ड की तरह नहीं बोलना चाहिए। अब जनता को ये डायलॉग सुन के नींद आनी शुरू हो जाती है। कोई नया नया अध्यक्ष आया तो डायलॉग भी नए होने चाहिए थे। दूसरा, नड्डा जी आप तो इधर उधर की बात मत कीजिए, वो कहते हैं इधर उधर की बात ना कर, ये बता के काफिला किसने लूटा। नड्डा जी उधर उधर की बात ना कीजिए, ये बताइए हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था में इतना बड़ा जो खड्डा खोद दिया है वो किसने खोदा। नड्डा जी ये बताइए कि भाजपा ने रोजगार का जो और बेरोजगारी का ये खड्डा खोद दिया है ये किसने खोदा। जो चीन को इजाज़त दे दी है दिन दिहाड़े हिंदुस्तान की सरोजमीन पे आके खड्डा खोदने की, नड्डा जी उसका हिसाब दीजिए। सत्य तो यह है नड्डा जी को बिहार की हार का बुखार चढ़ा हुआ है, इसलिए भोखलाए घूम रहे हैं। और श्रीमती sonia gandhi के जो स्पष्ट प्रश्न, स्पष्ट तथ्य और जो कड़वा सच आज हिंदू जो अखबार में आया है उस पे उत्तर देने की बजाय वही पुराना घिसा पिटा रिकॉर्ड बजा रहे हैं। अब जनता कहते हैं पक गई हैं आदतें, बातों से सर होंगी नहीं। अब नड्डा जी कुछ तो हंगामा कीजिए, ऐसे गुजर होगी नहीं।
नहीं, नड्डा ये भी कह रहे हैं कि sonia gandhi लेख लिखती हैं, राहुल गांधी उसी चीज़ को बार-बार कहते हैं, बार-बार ज़मीन पे दिखाते हैं। कल जिस तरह से पंजाब में प्रधानमंत्री की एफिजी जलाई गई, ये सब सिर्फ जो है कांग्रेस की ये नफरत की जो सियासत है उसका, उसको दिखाता है।
इंग्लिश की एक कहावत है, devil quoting from the scriptures. अगर नफरत की राजनीति पे भाजपा प्रवचन देने लग पड़ जाए तो ऐसा लगेगा कि गब्बर सिंह कानून की किताब इंडियन पीनल कोड पुलिस को समझाने की कोशिश कर रहा है। सत्य तो ये है, आज मुझे भी अफसोस है कि प्रधानमंत्री की जो है वो दशहरे पे उनको दिखा के उनकी जो है एफजी जलाई गई, पर प्रधानमंत्री के जो प्रति आज देश का गुस्सा है उसकी जिम्मेदार भाजपा, भाजपा के अर्थव्यवस्था के सलाहकार और प्रधानमंत्री खुद हैं। आज जो दशहरे पे जो कल आपको हर अखबार में दृश्य और तस्वीरें देखने को मिली, मुझे तो लगता है इन तस्वीरों देखने के बाद किसान विरोधी, बेमानों की पार्टी, जो किसानों की पार्टी नहीं भाजपा, उनको किसानी संगठनों से मिलना चाहिए। आज नड्डा जी के पास बिहार का चुनाव जाने का टाइम है, आज नड्डा जी के पास हर अपने कैबिनेट मंत्री से मिलने का टाइम है, तो नड्डा जी और प्रधानमंत्री किसान के ज़मीन पे बैठे किसानों के साथ जाके क्यों नहीं मिल रहे? इकतीस संगठन हैं जो अहम हैं, उनसे जाके क्यों नहीं मिल रहे? अगर मंत्रियों के पास प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का वक्त है कि कानून कितना मजबूत है, तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़ें और माफ़ी मांगें। सत्य तो यह है, बिहार में भी घोषणा पत्र नहीं, माफ़ी पत्र मांगना चाहिए था नड्डा जी को। और यही टाइम व्यस्त करके अब देश की जनता ने गांधी परिवार, नेहरू परिवार, पंडित नेहरू स्वर्गवास से आके वो उन्होंने बेरोजगारी नहीं फैलाई। नड्डा जी देश की बुरी हालत में जो आज खड्डा खोदा गया है उसके लिए वो और उनके साथी जिम्मेदार हैं, जिसकी उनको माफ़ी मांगनी चाहिए।
धन्यवाद। तो साफ तौर से jaiveer shergill का कहना है, चाहे वो प्रधानमंत्री का सम्मान घटा है या फिर बिहार विधानसभा चुनाव को देखते हुए ये एक सिंपैथी कार्ड खेलने की कोशिश की जा रही है। दरअसल भारतीय अर्थव्यवस्था में जो एक बड़ा खड्डा खुदा है उसके लिए BJP और मोदी सरकार जिम्मेदार है। Ajay Jha, Go News, Delhi.